नमस्कार, मैं राजा भारत की आत्मा हूँ, मुझसे ही आपके देश का नाम बड़ा भारत मैंने इतिहास की बहुत सारी घटनाएं अपने अंतहकरण में समाई रखी हैं ये आपको अपने गौरफशाली इतिहास और तुम्हारे शूर वीरों के सहसिक कारियों से अवगत कराएंगी आज मैं आपको कहानी सुनाता हूँ एक अनोखे वीर पुत्र की जिसका नाम था छत्रपती शिवाजी महराज संद सूला सु सत्ताइसी स्वी पूरे भारत पर मुगल सामराज का अधिपत्य था उत्तर में शाह जहां तो बीजापुर में सुल्तान मुहमद आदलशाह और गुलकुंडा में सुल्तान अब्दुल्ला कुतुप शाह डेकन के सुल्तान सेना के लिए हमेशा मुस्लिम्स अफसरों को ही प्रात्मिक्ता देते थे पंदरगाहों पर पुर्त गालियों का कबजा था और धल मार्ग पर मुगलों का अधिकार इसलिए उत्तरी अफरीका और मध्य एशिया से मुसल्मान अधिकारियों को लापाना मुम्किन नहीं था और टेकन के सुल्तानों को हिंदू अधिकारी नियुक्त करने पड़ते थे आदल शाह की सेना में एक मराठा सेना ध्यक्ष था शाहाजी भोसले शाहाजी सेना में उच्चपद पर आसीन था सन 1630 में महराष्ट में जुन्र के समीप शिवनेरी के किले में उनके और जीजाबाई के यहाँ एक पुत्र का जन्म हुआ स्थानिय देवी शिवाय के नाम पर पुत्र का नाम करन हुआ जो आगे चल कर छत्रपती शिवाजी महराज के नाम से विश्वफिक ख्यात हुए शिवाजी के पिता काफी समय घर से दूर रहे थे इसलिए बच्पन में उनकी देखरेख माता जीजा बाई और गुरू दादो जी कोंडेवने की दादो जी ने उन्हें युद्ध कोशल और नीत शास्त्र सिखाया तो जीजा माता ने हिंदु धार में कथाएं जब दादो जी का सन 1647 में निधन हुआ तब उनका ये मानना था कि शिवाजी अपने पिता की ही तरह आदिल शाह की सेना में उच्चपद पर आसीन होंगे लिकिन विधी को कुछ और ही मन्जूर था सन 1646 के समय भारत में किसी हिंदु शासक का अपना स्वतंत्र राज स्थापित कर पाने के लिए इन तीन परिस्थितियों का पूरा होना जरूरी था एक कि वो शक्तिशाली सामराज्यों के केंदर से दूर हो जमीन खेती के लिए अनुपियोगी हो और जंगलों से घिरा हुआ हो ताकि चापा मार युद्ध या गुरिला वारफेर करा जा सके ये परिस्थितियां 1646 में श्रिवाजी के लिए अनुकूल बनी जब उन्होंने स्थानियक के सानों मावली के समर्थन से अपनी सेना का निर्माण किया श्रिवाजी को भली भाती याद था कि किसी भी सामराज्य को स्थापित करने के लिए किलों की क्या महत्व है इसलिए सिर्फ पंदरा साल की उम्र में ही उन्होंने आदल शाही अधिकारियों को रिश्वत दे कर तोड़ना चकन एवं कोंडना किलों को अपने अधिकार में कर लिया। इसके बाद उन्होंने आबाजी सोंदेव की मदद से थाना, कल्यान और भिवंडी के किलों को मुल्ला एहमत से चीन कर अपने अधिकार में कर लिया। इन घटनाओं से आदल शाही सामराज में हडकंप मच गया। शिवाजी को रोकने के लिए उनके पिता को गिरफतार कर लिया गया। इसलिए शिवाजी ने अगले साथ बरस तक आदल शाह पर सीधा आक्रमन नहीं किया। शिवाजी ने ये समय अपनी सेना को बढ़ाने और प्रभाव शाली देश मुखों को अपनी ओर करने में लगाया। धीरे धीरे उन्होंने एक विशाल सेना खड़ी कर ली जिसके घुड सवार नीताजी बलकर ने संभा लखी थी और बैदल सेना यशाजी कलक ने। अब तक शिवाजी के पास चालिस किले भी आ चुके थे। शिवाजी के बढ़ते प्रभाव को रोकने के लिए संद 1669 में बीजापुर की बड़ी साहिबा ने अफजल खान को दस हजार सिपाहियों के साथ शिवाजी पर आक्रमण करने का हुकम दिया। अफजल खान अपनी कुरूरता और ताकत के लिए जाना जाता था। उसने शिवाजी को खुले युद्ध करने के लिए उकसाने के लक्ष से बहुत सारे मंदिरों को तोड़ डाला और कई बेगुनाह नागरिकों का कतल कर डाला। लेकिन शिवाजी ने चतुराई और रण कोशल का परिचय देते हुए छापा मार पधती से युद्ध चानू रखा। इस समय वो प्रताबगड किले में रहे जो की चारों तरफ से घने जंगलों से घिरा हुआ था। अंत में अफजल खान ने शिवाजी को धोके से मारने की साज़ेश रची। उसने शिवाजी को मिलने का नियोता भीजा। जब वो मिले अफजल खान ने अपनी मजबूत पकड़ में शिवाजी को दबा कर मार डालने का प्रयास किया। शिवाजी पहले से तयार थे अपने छुपा कर रखे हुए बाग नाका से उन्होंने अफजल खान का पेट ही चीर डाला जो कि उनसे दो गुना विशाल काये था इसके बाद प्रताप गड़ की लड़ाई में शिवाजी ने अफजल खान की सेना को करारी माग दी शक्तिशाली अफजल खान की हार से बीजापुर का सुल्तान स्तब्ध रह गया अब की बार रुस्तन जमान को भेजा गया 28 दिसंबर 1669 को शिवाजी ने रुस्तन जमान की सेना पर सामने से हमला बोल दिया साथ ही उनकी सेना की दो और टुकडियों ने दोनों दिशाओं से रुस्तन की पॉज पर आखमन कर दिया रुस्तन जमान शर्मिन्दा जनक स्थिती में लड़ाई के मैदान से अपनी जान बचा कर भाग गया सन 1660 में आदल शाह ने अपने सिना पती सिद्धी जोहर को शिवाजी पर हमला करने के लिए भेजा शिवाजी पनहाला किले में थे और सिद्धी जोहर की सिना ने किले को चारों और से खेर लिया शिवाजी ने सिद्धी जोहर को मिलने का न्योता दिया और जब वो मिले आदलशाह को संदेश भिजवा दिया कि सिद्धी जोहर उनसे गदारी कर रहा है इस से आदलशाह और सिद्धी जोहर के बीच लड़ाई छड़ गई जिसका फायदा उठा कर शिवाजी एक रात अपने 5000 सिपाहियों के साथ 15 के लिए से बाहर निकलाए बाजी प्रभु देश पांडे ने न सिर्फ सिपाहियों के साथ दुश्मन सेना को उलज़ाए रखा जिसकी वज़ा से शिवाजी सकुषल विशालगर पहुँच गए इस लड़ाई में बाजी प्रभु देश पांडे को अपने प्रानु से भात धोना पड़ा उनको महराष्ट के इतहास में एक महान योधा माना जाता है इसके बाद बीजापुर की बड़ी बेगम ने और अंगजेब से शिवाजी को पकड़ने के लिए विंती करी उसने अपने मामा शाहिस्ता खान को एक लाख पचास हजार सैनिकों के साथ शिवाजी से युद्ध करने लेजा शाहिस्ता खान ने अपनी विशाल सेना के बल पर पूने पर कबज़ा कर लिया और शिवाजी के निवास्थान लाल महल पे अपना बस सेरा डाल बिया शिवाजी ने चालाकी से अपने चारसो सिपालियों के साथ शादी के बारातियों के फेश में उने में प्रवेश कर लिया रात के समय उन्होंने सीधे शाहिस्ता खान के ओपर खतरनाक हमला बोला खान ने खाकी से कूद कर अपनी जान बचा ली पर शिवाजी की तलवार की वाज से अपनी तीन उंगलिया गमा बैठा उंगली तो गई और इज़त भी फिर शिवाजी ने सन 1664 में मुगल व्यफसाई केंद्र सूरत पर आक्रमण करके उसको तहस नहस कर डाला और अंसेब आग बबुला होकर साथ वर्षे राजपूद सेना नायक मिर्जा राजा जैसिंग को अपने डेर लाक सैनिकों के साथ शिवाजी से लणने के लिए भेजा इस युद में शिवाजी की हार हुई और उन्हें अपने 23 किले और 4 लाक की मुद्रा हरजाने के रूप में देनी पड़ी उन्हें अपने 9 वर्ष के पुत्र संभाजी के साथ आगरा जाना पड़ा शिवाजी को नियंद्रित रखने के लिए पहले ये तैह हुआ कि उन्हे मुगल दर्बार में कोई पद दिया जाए लेकिन औरंगजेब ने उसको बदल कर शिवाजी को घर में कैद करने का आदेश दे दिया औरंगजेब नहीं जानता था कि ये गल्टी बहुत महंगी पड़ेगी शिवाजी ने बिमारी का बहाना बनाया और अपने स्वास्त को लिए साधू संतों और फकीरों को रोजाना मिठाई और उपहार भेजने की इच्छा जाताई एक दिन वो खुद श्रमिक के भेश में सामान के डब्बे में संभाजी को छुपा कर बाहर निकलाए वो मतुरा, काशी, गया, पुरी के बाद गोलकुंडा और बीजापुर हो लड़ते हुए रायगड पहुँच गए। की खानी पड़ी। इसके साथ ही सन 1672 में अली आदल शाह की मृत्ति हो गई और बीजापुर सल्तनत की स्थिती में चला गया। आखिर वो दिन आया जब गगा भट ने 6 जून 1664 को पूरे उत्सवनुमा वातावरण में हिंदू परमपराओं के साथ शिवाजी का राज्य भिशेक किया। वो मराठा के राजा बने और कई सदियों के अंतराल के बाद हिंदू रीतियों, तिलक, जनेव और वेदों के उच्चारण के बीज किसी राजा का राज्य भिशेक संपन्न हुआ। जिवाजी की महानता सिर्फ उनकी बहादुरी और युद्ध कौशल में ही नहीं थी। वो एक योग य प्रशासक भी थे। उन्होंने धर्म के आधार पर कभी किसी के साथ पक्षपात नहीं किया। उनके कई अधिकारी यहां तक कि उनके व्यक्तिगत अंग्रक्षकों में कुछ मुशल्मान भी थे। उन्होंने कभी किसी भी नारी का निरादर नहीं किया। यहां तकी युद्ध में हारे हुए दुश्मनों कि स्थियों को भी सम्मान सहित वापस भेज देते थे। गुरिल्ला युद, किलों का उप्योग और नवसेना का निर्मार भारत में पहली बार शिवाजी ने ही करा। उन्होंने चार किलों तथा दो हजार सैनिकों से शुरुवात की थी और उनकी मृत्यू के समय तक ये गिंती 300 किलो एवं एक लाख सैनिकों की हो गई थी। मार्च 1680 में शिवाजी का स्वास्थ खराब हो गया। तेज बुखार और पेचिस के चलते 5 अप्रेल 1680 को 52 साल की छोती सी उम्र में इनका स्वर्गवास हो गया। और अंगजेब ने सोचा कि शिवाजी की मृत्यू के बाद मराठा राज खत्म हो जाएगा। लिकिन ऐसा गुआ नहीं। पहले उनके पुत्र सामभाजी ने और उसके बाद छत्रपती राजा राम ने मराठा शासन की बागडोर समाली। और अंगजेब को करीब 25 सालों तक मराठाओं के साथ युद्ध लड़ना पड़ा, जिसकी वजह से वो अपनी मृत्यू के समय तक पूरी तरह से बरबाद हो चुका था। शिवाजी ने जो मराठा राज की नीव रखी, वो आगे चल कर करनाटक से लेकर एटाउक पाकिस्तान तक फैल गई। शिवाजी जैसे मनुश कभी मरते नहीं, लेकिन लोगों के हिरते में अपने महानकारियों, साहस और बलिदानों की वजह से हमेशा अमर रहते हैं।